Hello everybody, welcome to my YouTube channel Abhijeet lecturer. इस वीडियो में मैं आप लोग को class 10th जो आप लोग का इंग्लिश है उसमें 5 मोस्ट इम्पोर्टेंट एप्लीकेशन बताने वाला हूं, जो कि बोर्ड परीक्षा में 100% आएगा। अगर आप लोग board exam की तैयारी कर रहे हो और 95% मार्क लाना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को लाइक कर दो। इस वीडियो में मैं आप लोग को ये भी बताऊंगा कि board exam में एप्लीकेशन कैसे लिखते हैं। तो सबसे पहले हम लोग 5 मोस्ट इम्पोर्टेंट एप्लीकेशन देखेंगे। इसमें पहला है write an application to the principal of your college complaining against your class fellow. आपको अपने सहपाठी के ऊपर एक कंप्लेन लिखना है, प्रिंसिपल को एक कंप्लेन लिखना है। ये पेपर में कई बार पूछ चुका है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये 2018 के यूपी बोर्ड के पेपर में पूछ चुका है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग याद कर लेना। दूसरा है write an application to the principal of your college informing him about your illness and requesting him to grant you leave of absence for 2 days. इसमें आप बीमार हैं और प्रिंसिपल को एक एप्लीकेशन लिखना है, 2 दिन की छुट्टी के लिए आपको एप्लीकेशन लिखना है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी पेपर में कई बार पूछ चुका है, ये बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट है। तीसरा है योर मदर इज़ इल, आपकी माता बीमार हैं। Your father has gone on a tour, आपके पिता टूर पे गए हैं। You have to look after your mom mother, आपको अपनी माता का देखभाल करना है। You want to leave for 5 days, आपको 5 दिन की छुट्टी चाहिए। Write an application to the your principal to grant you leave for 5 days. आपकी माता बीमार है और आपके पिता टूर पर गए हैं, तो आपको अपनी माता का देखभाल करने के लिए आपको प्रिंसिपल से 5 डे के लिए छुट्टी की एप्लीकेशन लिखना है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी पेपर में कई बार पूछ चुका है। ये 2016 के यूपी बोर्ड के पेपर में पूछ चुका है, ये बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट है। हमारा चौथा है write an application to the principal requesting him to grant you 5 days leave because you want to attend the marriage ceremony of your elder brother. आपके एल्डर ब्रदर की मैरिज सेरेमनी के लिए आपको 5 दिन के लिए अपनी प्रिंसिपल को एक एप्लीकेशन लिखना है। आपके बड़े भाई की मैरिज सेरेमनी है, आपको 5 दिन के लिए अपने प्रिंसिपल को एप्लीकेशन लिखना है। ये भी बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट है, ये भी पेपर, पेपर में कई बार पूछ चुका है। पांचवा है write an application to your principal requesting him to issue you the transfer certificate as your father has been transfer to Nainital. इसमें आप आपके पिता का नैनीताल में ट्रांसफ़र हो चुका है, तो आपको अपने प्रिंसिपल को ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट टीसी के लिए आपको अपने प्रिंसिपल को एप्लीकेशन लिखना है। ये भी बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट है। ये 2015 के यूपी बोर्ड पेपर में पूछ चुका है। ये बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट है। इससे इस पांच एप्लीकेशन को छोड़कर आपको यूपी बोर्ड 2023 के board exam में नहीं पूछने वाला है, तो आप लोग ये पांच याद कर लीजिए। अब इस अब हम लोग इसमें से एक जो मोस्ट इम्पोर्टेंट है उसको मैं बताने वाला हूँ। अब मैं आपको बताऊंगा कि board exam में एप्लीकेशन कैसे लिखते हैं। तो ये बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट है, ये कई बार board exam पेपर में पूछ चुका है। Your mother is ill, your father has gone on a tour, you have to look after your mother, you want to leave for five days, write an application to your principal to grant you leave for five days. हमने पिछले पीछे वाले पेज में हम लोग देखें, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो हम लोग पहले यहाँ पर लिखेंगे टू, फिर उसके जस्ट नीचे द प्रिंसिपल। कई लोग गलतियाँ करते हैं, यहाँ शुरू कर देते हैं द प्रिंसिपल, हम लोग को ऐसा नहीं करना है। इसके जस्ट नीचे द प्रिंसिपल और कॉमा लगा लेना है, कॉमा बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर अपना स्कूल का नाम, जैसे मैंने एग्जांपल लिया है गवर्नमेंट इंटर कॉलेज, फिर यहाँ पर कॉमा लगाएंगे, फिर उसका एड्रेस लिखेंगे, जैसे मैंने एग्जांपल लिया आजमगढ़। तो फिर हम यहाँ शुरू करेंगे, टू के जस्ट नीचे एक लाइन छोड़कर सर, फिर कॉमा देके with due respect I beg to say that my mother is ill and my father has gone on a business tour. I have to look after my mother day and night as there is none else to look after her, so I am unable to attend the college. फिर एक लाइन छोड़कर इस सर के नीचे जस्ट इधर आई शुरू करेंगे, I comma therefore comma request you to grant me leaves of absence from the college of five days from January twenty eight to February one. ये मैंने एग्जांपल लिया, एग्जांपल के तौर पे लिया है। फिर नीचे लिख देंगे थैंक यू, फिर नीचे your obediently X Y Z. Board paper में कभी नाम नहीं लिखा जाता है, इसलिए मैंने एग्जांपल लिया है X Y Z class tenth. तो अब हम लोग इसको समझेंगे। I beg to say that, मैं कहना चाहता हूँ, माय मदर मेरी माता जी इज़ इल बीमार हैं, and my father has gone on a business tour, मेरे पिताजी बिजनेस टूर पे बाहर गए हैं। I have to look after my mother, मुझे अपनी माता का देखभाल करना है दिन और रात। As there is none else to look after her, मेरे सिवाय मेरे माता का कोई नहीं देखने वाला। So I am unable to attend the college, इसलिए मैं कॉलेज अटेंड नहीं कर सकता।
इस वीडियो में मैंने बता दिया कि आप लोग board exam में एप्लीकेशन कैसे लिखें। इसके पीछे हमने, मैंने बताया कि मैंने पांच मोस्ट इम्पोर्टेंट एप्लीकेशन के बारे में बताया था। अगर आप लोग को पांच याद कर लेते हो तो मेरा सौ परसेंट गारंटी है कि आप लोग का एप्लीकेशन भी, एप्लीकेशन में एक भी मार्क नहीं कटने वाला है। अगर आप लोग को class tenth, class tenth कोई भी सब्जेक्ट में, कोई भी सब्जेक्ट में अगर आप लोग को दिक्कत हो रही हो, परेशानी हो रही हो तो मुझे कमेंट करें। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।